नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10th SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 74 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 74 को। यह आपकी 27 जनवरी 2022 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस वर्कशीट में हम हिस्ट्री इतिहास के third chapter nationalism in India Bharat में राष्ट्रवाद को पढ़ना जारी रखेंगे। ये इस चैप्टर का फिफ्थ पार्ट रहेगा। अब तक हम इस चैप्टर में क्या कुछ पढ़ चुके हैं थोड़ा सा उसको रिकैप्चुलेट करेंगे। सबसे पहली जो वर्कशीट थी उसमें हमने समझा था कि राष्ट्रवाद क्या होता है। राष्ट्रवाद का अर्थ होता है देश के प्रति जो प्यार है, लगाव है, समर्पण है, जो एक होने का भाव है, वो राष्ट्रवाद है। उसमें हमने ये भी समझा था कि देश में राष्ट्रवाद का विकास कैसे होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का उसमें क्या योगदान था, प्रथम विश्व युद्ध है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है, उसके भारत के ऊपर क्या प्रभाव पड़े। उसके बाद जो हमारी दूसरी वर्कशीट थी उसमें हमने समझा था कि सत्याग्रह क्या है, इसका विचार किसने दिया और गांधी जी के जो शुरुआती तीन सत्याग्रह थे, शुरुआती तीन जो आंदोलन थे, उनके बारे में हमने बात की थी। उसके बाद जो नेक्स्ट वर्कशीट थी उसमें हमने समझा था रोलेट एक्ट क्या था, अंग्रेजी सरकार क्यों लेकर के आती है, उसका किस तरीके से विरोध किया जाता है और क्यों जलियांवाला बाग की घटना होती है, वो इंसिडेंट होता है। उसके बाद उससे अगली जो वर्कशीट थी उसमें हमने समझा था खिलाफत आंदोलन को, हमने समझा था असहयोग आंदोलन को क्यों शुरू किए गए, उसमें क्या कुछ हुआ था। आज की इस वर्कशीट की बात करें तो इसमें हम असहयोग आंदोलन है उसको थोड़ा और समझने की कोशिश करेंगे कि असहयोग आंदोलन है वो कस्बों शहरों में कैसे फैला था और अलग-अलग जो वर्ग थे उनकी भागीदारी किस प्रकार रही थी। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। जो असहयोग आंदोलन है, जैसा कि इसके नाम से पता चलता है कि इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था कि अंग्रेजों को सहयोग नहीं करना है, क्योंकि गांधी जी का मानना था कि अंग्रेज जो मुट्ठी भर अंग्रेज है वो हमारे देश में हमारे ऊपर आकर के हुक्म इसलिए चला पा रहे हैं क्योंकि हम उनको कोऑपरेट करें, हम उनको सहयोग करें। जिस दिन हमने ये सहयोग करना बंद कर दिया ना, अंग्रेजों को अपना बोरिया बिस्तर लेकर के जाना पड़ेगा। तो जनवरी 1921 में असहयोग आंदोलन के शुरू होने के बाद इस आंदोलन में विभिन्न सामाजिक समूहों ने अपनी अपनी आकांक्षाओं के साथ भाग लिया। यानी मुख्य उद्देश्य क्या था इस आंदोलन का? मुख्य उद्देश्य था खिलाफत आंदोलन का समर्थन करना। दूसरा मुख्य उद्देश्य था हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ावा देना। तीसरा जो इसका उद्देश्य था स्वराज की मांग करना। और चौथा उद्देश्य था अंग्रेजी सरकार है उसकी नीतियों का विरोध करना। तो इसमें अलग-अलग जो सामाजिक वर्ग है वो भाग लेते हैं, लेकिन यहाँ पे एक गड़बड़ होती है कि जो सामाजिक समूह भाग लेते हैं उनकी आकांक्षाएं अलग-अलग थी, उनके लिए स्वराज का अर्थ अलग-अलग था। जैसे भाग लिया अवध के किसानों ने, उस आंदोलन में भाग लिया था जो असम के चाय बागान के मजदूर थे उन्होंने, उसमें भाग लिया था जो आंध्र प्रदेश के गोडेम हिल की पहाड़ियाँ थी वहाँ के आदिवासियों ने। लेकिन हर किसी के लिए स्वराज का अर्थ अलग-अलग था। इसने थोड़ा सा इस आंदोलन को कमज़ोर कर दिया था। सभी ने स्वराज के आह्वान को स्वीकार तो किया, लेकिन उनके लिए उसके अर्थ अलग-अलग थे। ये एक हमारा इम्पोर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा 5 मार्कर में, जो कि हम डिटेल में भी डिस्कस कर चुके हैं।
तो अब हम क्या पढ़ेंगे इस वर्कशीट में? हम पढ़ेंगे कि इस आंदोलन में किस प्रकार से लोगों ने भाग लिया था और उनकी क्या आकांक्षाएं थी। तो अगर हम कस्बों या शहरों में असहयोग आंदोलन की बात करें तो इस आंदोलन में मुख्य तौर पर जिन लोगों ने, जिस वर्ग ने भाग लिया तो वो था मध्यम वर्ग, यानी कि मध्यम वर्ग की भागीदारी थी वो सर्वाधिक थी। मध्यम वर्ग के साथ साथ अगर हम बात करें तो कई और वर्ग थे वो शामिल थे, जैसे विद्यार्थी, स्टूडेंट्स थे। हजारों स्टूडेंट्स ने भाग लिया था इस आंदोलन में। उन्होंने सरकारी जो स्कूल कॉलेज थे उनका बहिष्कार कर दिया, स्कूल जाने से मना कर दिया, स्कूल कॉलेजों को छोड़ दिया। इसी तरीके से जो हेडमास्टर थे, जो टीचर्स थे, उन्होंने भी अपने रिजाइन दे दिए, इस्तीफे दे दिए गांधी जी के समर्थन में, राष्ट्रीय आंदोलन है उसके समर्थन में, यानी कि उन्होंने भी स्कूल और कॉलेजों का बहिष्कार करना शुरू कर दिया। वकील थे, उन्होंने मुकदमे लड़ना बंद कर दिया, यानी कि उन्होंने कोर्ट का बहिष्कार कर दिया। ज़्यादातर जो प्रांत थे, ज़्यादातर जो स्टेट थे, उसमें परिषद चुनाव का बहिष्कार कर दिया गया था। मद्रास अगर स्टेट की बात की जाए तो उसको छोड़ करके पूरे देश में जितने भी राजनीतिक दल थे उन्होंने कह दिया कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, क्योंकि ये चुनाव वास्तव में कुछ नहीं है, दिखावा है, ढकोसला है और हम इसमें भाग नहीं लेने वाले, आपको यहाँ से जाना पड़ेगा, हम कोऑपरेट नहीं करने वाले। तो इसमें मध्यम वर्ग के साथ शुरुआत हुआ था। धीरे धीरे समाज के जो अन्य वर्ग हैं, जो जागरूक वर्ग था, वो इस आंदोलन के साथ जुड़ता गया। इससे एक प्रभाव क्या पड़े, जो विदेशी वस्तुएं उनके ऊपर बड़े प्रभाव पड़े थे, क्योंकि इस आंदोलन में क्या कुछ हुआ था, जैसे हमने पिछली वर्कशीट में पढ़ा था कि ये सब कुछ तो हुआ ही था, लोगों ने विदेशी सामान का बहिष्कार करना शुरू कर दिया, स्वदेशी वस्तुएं उनको प्रयोग करना शुरू कर दिया, लोगों ने विदेशी कपड़ों की होली जला दी, खादी पहनना शुरू कर दिया। ओके, ये वो प्रभाव थे जिससे विदेशी व्यापार को ज़बरदस्त धक्का लगा था। जैसे व्यापारी थे, उन्होंने कहा कि हम जो विदेशी सामान है उसका व्यापार नहीं करेंगे, हम नहीं बेचने वाले। तो विदेशी जो वस्तुएं उस पर क्या प्रभाव पड़ा, विदेशी सामानों का बहिष्कार किया गया था, शराब की दुकानों की पिकेटिंग की गई थी। पिकेटिंग जो शब्द है, इंग्लिश का शब्द है, इसका अर्थ होता है जैसे किसी दुकान का रास्ता रोक लिया, ओके, रास्ता रोक करके धरना प्रदर्शन करना, तो उसे पिकेटिंग बोलते हैं। तो शराब की दुकान है, वहाँ पर धरना प्रदर्शन किया गया, तालाबंदी की गई, विदेशी कपड़े उनकी होली जलाई गई। और इसका प्रभाव क्या पड़ा कि 1921 और 1922 के बीच में विदेशी कपड़ों का आयात आधा रह गया था। उसकी कीमत जो 102 करोड़ थी वो घट करके सत्तावन करोड़ रह गई थी, यानी कि बहुत बड़ा लॉस था। ये जो सत्तावन करोड़ की हम बात करें और 102 करोड़ थे, 45 करोड़ रुपए उस समय के हिसाब से साढ़े चार हज़ार करोड़ से कम नहीं थे अगर हम आज के समय की बात करें तो इतने ज़्यादा लॉस हुआ था। सिर्फ हम विदेशी कपड़ों की बात करें, उसके आयात की बात करें। बहुत सारे स्थानों पर व्यापारियों ने विदेशी चीज़ों का व्यापार करने से इनकार कर दिया। लोग आयातित कपड़े को छोड़कर केवल भारतीय कपड़े पहनने लगे। लोगों ने खादी पहनना शुरू कर दिया। उन्होंने भारतीय कपड़ा मिलों और हथकरघों का उत्पादन था उसके जो उत्पाद थे उनको पहनना शुरू कर दिया। इससे भारतीय जो कपड़ा मिले थे, भारतीय जो हथकरघा उद्योग था, उसकी दिन दोगुनी रात चौगुनी उन्नति होने शुरू हो जाते हैं, यानी कि इसके व्यापक असर पड़े। भारतीय उद्योग फलने फूलने लगे थे, विदेशी व्यापार ठप हो गया था और जो गांधी जी चाहते थे कि अंग्रेजों का जो मुख्य उद्देश्य क्या, लाभ कमाना है, अगर वो लाभ बंद हो जाए किसी तरीके से, हम कोऑपरेट करना बंद होता है, अब बंद कर दें उनको, कोऑपरेट अगर हम ना करें तो क्या होगा, अंग्रेज़ हमारे ऊपर हुक्म नहीं चला सकते। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो बढ़ चढ़ करके भाग लेते हैं और बढ़ चढ़ करके भाग तो लिया, लेकिन समस्या का क्या आई कि कुछ समय के बाद यह आंदोलन कमज़ोर पड़ने लग गया, ढीला पड़ने लग गया। हालांकि ये ऐसा नहीं है कि इसके उद्देश्य पूरे नहीं हुए थे। उद्देश्य क्या था गांधी जी के इस आंदोलन का कि सभी लोगों को देश से जोड़ना, सभी लोगों तक ये बात पहुंचा देना कि अंग्रेज है उनको हराया जा सकता है, अंग्रेज है वो अपने देश में हमारे ऊपर अपनी मनमर्जी नहीं चला सकते। उनका मुख्य उद्देश्य ये था कि हर व्यक्ति को देश के साथ जोड़ना है और अगर वो देश के साथ खुद को जोड़ पाए तो एक न एक दिन हम सफल होंगे, अंग्रेज यहाँ से जाएंगे। लेकिन ये आंदोलन था वो कुछ समय के बाद शहरों में कमज़ोर पड़ गया था। अब इसके कमज़ोर पड़ने के कारण क्या थे? पहला कारण ये था कि खादी का जो कपड़ा भारतीयों ने पहनना शुरू कर दिया था वो कपड़ा महंगा होता था, जो फैक्ट्री का कपड़ा था उससे, और गरीब लोग इसको या तो खरीद नहीं सकते थे या लंबे समय तक तो अफोर्ड नहीं कर सकते। अब क्या हुआ कि आंदोलन तो बहुत लंबा खिंच गया, 1922 में चला गया ये, तो 1921 में शुरुआत हुई थी, 22 तक जाने लगा। तो धीरे धीरे जो लोग थे वो वापस फैक्ट्री के कपड़े पहनने लग गए थे, क्योंकि खादी महंगी थी, अफोर्ड नहीं कर सकते थे। और ये जब पहनने लगे तो आंदोलन तो कमज़ोर होना था, क्योंकि ये तो एक मेन पार्ट था ना उस मोमेंट का, आंदोलन का। ब्रिटिश जो संस्थान थे उनके बहिष्कार से समस्या पैदा हो गई, जैसे स्कूलों का बहिष्कार कर दिया गया। अब क्या हुआ, भारतीय स्कूल तो कम थे ना, अब बच्चे स्कूल कहाँ जाएंगे। तो कुछ समय के बाद वापस वो जो स्टूडेंट्स थे, जो टीचर्स थे, उन्हीं स्कूलों में लौटने लगे। ऐसे जो वकील थे कब तक घर बैठते, पैसा तो उन्हें भी चाहिए था, तो कुछ समय के बाद वो वापस अदालतों में जाने लगे। और इन सब कारण की जो लोग पहले जुड़े थे वो धीरे धीरे वापस अपनी मजबूरियों के कारण वापस उन चीज़ों से, उन संस्थाओं से जुड़ने लगे, जिसके कारण ये आंदोलन कमज़ोर पड़ गया था। एक और चीज़ भी ये थी कि शहरों में कमज़ोर पड़ने का कारण ये था कि शुरुआत में जो ज़्यादातर आंदोलन था वो शहर में था, उसके बाद धीरे धीरे ये गाँव की तरफ बढ़ गया था, इसलिए भी ये शहरों में कमज़ोर पड़ गया था। तो ये था हमारा आज का कंटेंट। अब इसी पर बेस्ड हैं हमारे दो आसान से प्रश्न जिनको हमें हल करना है। तो चलिए देखते हैं। पहला जो हमारा यहाँ क्वेश्चन रहेगा, प्रश्न रहेगा, कि कस्बों और शहरों में विभिन्न समूहों ने असहयोग आंदोलन में किस प्रकार भाग लिया और यह आंदोलन क्यों धीमा पड़ गया, यानी कि इसमें दो पार्ट रहेंगे। सबसे पहले तो हमें बताना है कि कैसे भाग लिया था इस आंदोलन में अलग अलग समूहों ने। तो कस्बों और शहरों में असहयोग आंदोलन में मुख्य भाग जो भागीदारी थी वो मध्यम वर्ग की थी। शहरों में विद्यार्थियों, शिक्षकों और वकीलों ने भी बढ़ चढ़ कर के भाग लिया था और उन्होंने जो विदेशी, जो ब्रिटिश संस्थाएं थी उसका बहिष्कार किया था। अब दूसरा भाग है इसी प्रश्न का, हमें यह बताना है कि शहरों में आंदोलन धीरे धीरे कमज़ोर क्यों हो गया था, यानी कि धीरे धीरे इसके धीमे होने के कारण क्या थे। तो पहला कारण कि खादी का कपड़ा अक्सर बड़े पैमाने पर उत्पादित जो मिल के कपड़े थे उसकी तुलना में अधिक महंगा महंगा होता था और गरीब लोग इसे लंबे समय तक खरीद नहीं सकते थे। क्या हुआ, थोड़े समय के बाद उन्होंने वापस फैक्ट्री का, मिल का बना कपड़ा पहनना शुरू कर दिया। दूसरा कारण था कि ब्रिटिश शिक्षण संस्थान जो थे उनके बहिष्कार ने भी एक समस्या उत्पन्न कर दी थी, उसका कोई भारतीय विकल्प नहीं था। क्या हुआ, कुछ समय के बाद बच्चों ने वापस उसी स्कूल कॉलेज में जाना शुरू कर दिया। वकील और अधिकारी जो थे वो भी लंबे समय तक बिना इनकम के नहीं रह सकते थे, इसलिए वे भी कुछ समय के बाद वापस सरकारी अदालतों या कार्यालयों में काम करने लग गए थे। इससे भी आंदोलन धीरे धीरे कमज़ोर पड़ गया था। चौथा कारण जैसे मैंने बताया कि शुरुआत में जो जोर था वो शहरों में था, धीरे धीरे ये आंदोलन गांव की तरफ चला गया था, गांव में ज़्यादा जोर पकड़ने लगा था, इसलिए भी शहरों में ये आंदोलन कमज़ोर पड़ गया था। तो ये हो गया हमारा पहला प्रश्न। सेकंड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, चलिए उसको देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन दिया गया कि अगर आप असहयोग आंदोलन के दौरान एक विद्यार्थी होते तो इसमें किस प्रकार भाग लेते, ये हमें बताना है। तो अगर मैं असहयोग आंदोलन के दौरान एक विद्यार्थी होता तो दो चीज़ें करता। पहला, सरकार नियंत्रित स्कूल का बहिष्कार करता। दूसरा, आसपास के लोगों को भी इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रेरित करता। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, ये कंप्लीट जो आपका चैप्टर है भारत में राष्ट्रवाद, ये ऑलरेडी मैं पब्लिश कर चुका हूँ, दो बार पब्लिश कर चुका हूँ। तो अगर आपने इस चैप्टर को नहीं देखा, इस चैप्टर के वीडियोज़ को नहीं देखा है, तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में Class 10 Social Sci का जीनियस बैच मिलेगा, जिसमें आपको complete class 10 Social Sci की ये जो वीडियोज़ हैं, चैप्टर्स की जो वीडियोज़ है, वो आपको वहाँ पर मिल जाएगी। देखने के बाद कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कितना समझ में आया, कितना समझ में नहीं आया। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.